हेलो स्टूडेंट्स, बच्चों, आज हम पाठ क्रमांक आठ वाचन कुटी यह पाठ का अध्ययन करेंगे। वाचन कुटी मतलब रीडिंग हट। आप लोगों को पता है ना, लाइब्रेरी में हम लोग बुक्स रीडिंग करते हैं, वैसा कुटी मतलब झोपड़ी, हट। वैसा वाचन कुटी में हम लोग रीडिंग करते हैं, वाचन करते हैं। वाचन है पढ़ो, समझो और लिखो। फर्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। एक दिन रमा की पाठशाला के परिसर में लकड़ी का काम चल रहा था। रमा ने कारीगरों का काम को देखकर अपने गुरुजी से पूछा, गुरुजी यहाँ क्या काम चल रहा है? गुरुजी बोले, रमा, यहाँ वाचन कुटी तैयार करने का काम चल रहा है। एक दिन रमा की पाठशाला के परिसर में कौन सा काम चल रहा था? लकड़ी का काम चल रहा था। और रमा ने कारीगिर, कारीगिर मतलब वर्कर्स, वो कारीगिरी को काम को देखकर रमा ने गुरुजी से क्या पूछा? गुरुजी यहाँ क्या काम चल रहा है? तो गुरुजी ने रमा को क्या आंसर दिया? यहाँ पे क्या तैयार करने का काम चल रहा है? वाचन कुटी। वाचन कुटी मतलब रीडिंग हट। सेकंड पैराग्राफ देखते हैं। रमा बोली, गुरुजी वाचन कुटी क्या होती है? रमा को पता नहीं था, तो उसने गुरुजी से क्या पूछा कि गुरुजी वाचन कुटी क्या होती है? गुरुजी बोले, पुराने समय में गुरुकुल आश्रम होते थे। पुराने समय में आश्रम पता है ना, गुरुकुल आश्रम, वैसे आश्रम रहते थे। बच्चे गुरु के आश्रम में रहकर शिक्षा ग्रहण करते थे। बच्चे गुरु के आश्रम में रहकर शिक्षा ग्रहण, ग्रहण करना मतलब लेना। उनके आश्रम में अध्ययन के लिए ऐसी कुटी होती थी जिसमें अध्ययन सामग्री का भंडार होता था। और उनके आश्रम में अध्ययन, अध्ययन मतलब पढ़ाई, स्टडी। उनके आश्रम में अध्ययन के लिए कुटी, कुटी मतलब हट होती थी जिसमें ये अध्ययन का मतलब पढ़ाई का सामग्री का भंडार होता था। भंडार मतलब खजाना।
रमा बोली, गुरुजी, हमारी पाठशाला के ग्रंथालय की तरह। अभी रमा को समझ में आया और उसने गुरुजी से क्या पूछा? स्कूल में जैसा लाइब्रेरी रहता है, बहुत सारे बुक्स रहता है ना, बुक का भंडार रहता है ना, खजाना रहता है, वैसा क्या? गुरुजी बोले, हाँ रमा, तुमने ठीक कहा, लेकिन ग्रंथालय में हम चार दीवारों के बीच वाचन करते हैं। लेकिन और समझाया गुरुजी ने रमा को क्या बोला कि हाँ रमा, तुमने ठीक कहा कि स्कूल में जैसा ग्रंथालय रहता है, लाइब्रेरी जैसा रहता है वैसा ही, लेकिन ग्रंथालय में हम चार दीवारों के बीच वाचन करते हैं। आप लोग लाइब्रेरी गए हैं ना, ग्रंथालय गए हैं ना, तो उधर कैसा हम लोग रीडिंग करते हैं? दीवारों के बीच, चार दीवारों के बीच मतलब दीवार मतलब चार वॉल के अंदर रीडिंग करते हैं। वाचन कुटी में हम खुले वातावरण में शांत तथा एकाग्र होकर वाचन करेंगे। और गुरुजी ने क्या बताया? वाचन कुटी में हम खुले वातावरण में शांत मतलब एकदम पीसफुली तथा एकाग्र मतलब हम लोग अपना माइंड कंसंट्रेट कर सकते हैं, एकाग्र होकर हम लोग वाचन करेंगे, रीडिंग करेंगे। लास्ट पैराग्राफ देखते हैं। रमा बोली, गुरुजी, पाठशाला में वाचन कुटी बनने पर हम भी वाचन करेंगे, हमें बड़ा आनंद आएगा। गुरुजी बोले, शाबाश रमा, मुझे तुमसे यही आशा है, तुम्हारे विचार बहुत उत्तम है। रमा ने क्या बोला? गुरुजी, हम लोग भी पाठशाला में मतलब स्कूल में वाचन कुटी मतलब रीडिंग हट बनने पर हम लोग ऐसे ही रीडिंग करेंगे, वाचन करेंगे और सबको बड़ा, हमें बड़ा आनंद आएगा। गुरुजी बोले, शाबाश रमा। गुरुजी ने रमा को शाबाश की दी और क्या बोला? शाबाश रमा, मुझे तुमसे यही आशा है, तुम्हारे विचार बहुत उत्तम है। उत्तम मतलब अच्छे हैं। Thank you.